हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। एक बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है इंडिया से। जो Enforcement directorate है, जो इंडिया का one of the biggest exchange है Coinswitch Kuber, उसके पाँच लोकेशन पे RAID मारी है। क्यों ये RAID मारी गई है वो आपको बताएंगे, और क्या Cryptocurrency exchange का कहना है, और यहाँ पर क्या Cryptocurrency होल्ड करना इन exchanges पे सही है कि नहीं, वो सारी बात इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ में। चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और उम्मीद करता हूँ वीडियो को तो अभी तक आपने लाइक कर ही दिया होगा। दोस्तों, ब्लूमबर्ग हो या जितने भी मीडिया हैं, इकोनॉमिक टाइम्स हो गया, सारी जगह पे ये न्यूज़ निकल के आ रही है। अब दोस्तों समझते हैं कि एक्चुअल में ये RAID क्यों मारी जा रही है और क्या यहाँ पे ED ने किया है। अगर Enforcement directorate की बात करें तो उन्होंने पांच डिफरेंट लोकेशन पे जिसके अंदर इनका ऑफिस है वहाँ पे इन्होंने जो है RAID करी। जो डायरेक्टर्स हैं उनके घर के ऊपर RAID करी है, और जो सीईओ हैं उनके घर के ऊपर यहाँ RAID की गई। अब पूरा मामला है, हम सबको पता है, क्या Wazirx की बात करें या वॉल Vauld की बात करें, पीछे बहुत जो है Enforcement directorate ने उनके ऊपर भी RAID की थी और वो मैटर था मनी लॉन्ड्रिंग का। चाइनीज़ ऐप हैं जिनके ऊपर हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज किया गया और बाद में कॉलिंग करके वहाँ पर उनसे रिकवरी करने की कोशिश की गई हाई इंटरेस्ट रेट, और जो पैसा है वो बाहर भेजा गया। और इसी चीज़ के सिलसिले के अंदर यहाँ पर ये RAID चल रही हैं। पहले Wazirx हुई, Vauld हुई, अब जो निकल के आ रहा है Coinswitch Kuber, और ग्यारह exchanges हैं जिनके ऊपर ये कार्रवाई हो सकती है या ये एक्शन लिए जा सकते हैं। यहाँ पर अभी अगर Coinswitch की KUBER की बात करें तो जो सोर्सेज का कहना है वो कहना है कि भैया बीस बिलियन रुपी, ढाई सौ मिलियन डॉलर्स के वर्थ के जो कन्वर्जन किया है फॉरेक्स का, उस जो एक्वायर किए हैं शेयर्स, उसके लिए ये RAID मारी गई थी इसकी जांच पड़ताल करने के लिए। और साथ के साथ अगर ब्लूमबर्ग की जो रिपोर्ट पढ़ते हैं तो यहाँ पे ये भी निकल के आता है, exchange जो है ऑल्सो पता चला वहाँ पर कि non compliant with certain KYC norms जो होते हैं वहाँ पर वो भी कंप्लाई नहीं कर रहे थे ये। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे निकल के आ रही हैं जिसकी वजह से ये RAID मारी गई है। और अगर केवाईसी नहीं कर रहे थे, कंप्लायंस कुछ अगर ढंग से नहीं कर रहे थे, तो एक बड़ा सीरियस मैटर हो सकता है। क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट बात अगर बात करें Cryptocurrency exchanges की इंडिया के अंदर, उनकी केवाईसी होनी बहुत ज़रूरी है। अगर यहाँ पर नहीं करते हैं और पैसा बाहर जाता है तो वो कहीं ना कहीं एक बहुत सीरियस जो है चीज़ बन जाती है। अब ये सारी चीज़ें होने के बाद जब कंपनी से पूछा गया तो कंपनी ने ना कंफर्म किया ना डिनाई किया ED की यहाँ सर्चिस को, इस RAID को। और उनके जो स्पोक्स पर्सन है उनका कहना है कि हमें जो है रिसीव होती हैं डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट एजेंसीज से क्वेरीज, हम जो है अप्रोच जो है हमारी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है और यहाँ पर Cryptocurrency जो है अर्ली स्टेज के अंदर है, बहुत सारा पोटेंशियल है और हम कंटिन्यूली एंगेज रहेंगे जो भी स्टेक होल्डर्स हैं और पूरी कोशिश करेंगे उनको यहाँ पर सपोर्ट करने की जो उनकी रिक्वायरमेंट होगी, ऐसा कहना है कंपनी के स्पोक्स पर्सन का। लेकिन यहाँ पर अब सबसे बड़ा सवाल आता है, क्या exchanges के ऊपर अपना ट्रेड करना SAFE है? दोस्तों सबसे पहले आप ये ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास ताले की चाबी नहीं है तो वो जो है ताले के अंदर जो भी बंद है वो आपका नहीं है। तो अगर आप ट्रेड नहीं कर रहे हो, अगर होल्ड करते हो तो वैसे भी आपको यहाँ पर होल्ड नहीं करना चाहिए, यहाँ क्या किसी भी exchange पे होल्ड नहीं करना चाहिए। अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल आता है, यही सवाल जो निकल के आया था जब Wazirx के टाइम की बात हुई थी कि Wazirx पे RAID पड़ी है, Wazirx फंक्शनिंग करेगा कि नहीं करेगा। तो ट्रेड कर रहे हैं लोग, वहाँ पे भी आज ट्रेड कर रहे हैं लोग, वहाँ पे आज भी लेना देना कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये नहीं है कि exchange यहाँ पे सीज हो जाएगा या चीज़ें निकल के आएंगी, लेकिन हाँ कुछ अगर गलत चीज़ें निकल के आती हैं तो हो सकता है कुछ कड़ा एक्शन जो है यहाँ पर एजेंसीज ले लें, जैसे कि बैंक अकाउंट को फ्रीज़ कर दें या भैया Cryptocurrency जो होल्ड करते हो उसको फ्रीज़ कर दें। जब तक ये सारी चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं होंगी तब तक आप वहाँ पे कुछ नहीं कर सकते, ये चीज़ की पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो इसलिए हम आपको कह रहे हैं कि अगर आप यहाँ पे ट्रेड नहीं कर रहे हो तो अपने पर्सनल वॉलेट्स में रखिए, अपने हार्डवेयर वॉलेट्स में अपनी Cryptocurrency को रखिए, क्योंकि अगर इनकी तरफ से कुछ लोगों ने अगर गड़बड़ करी होगी तो जितने लाखों लोग हैं, कहते हैं कि जो है डेढ़ दो करोड़ लोग जो हैं इनके पास में हैं, अगर उनमें कुछ लोग भी गड़बड़ करते हैं तो पूरे के पूरे जो है exchange पे इशू आ सकता है, exchange पे इशू आ सकता है, तो उसकी ट्रेडिंग भी इम्पैक्ट हो सकती है आने वाले टाइम के अंदर। अगर आप ट्रेड नहीं कर रहे हो तो बेटर है कि अपने पर्सनल वॉलेट्स में रखिए। लेकिन Wazirx को अगर कंपेयर करते हैं, उनके वहाँ पे भी सर्चेज हुई थी, लेकिन वहाँ पे भी अभी ट्रेड चालू है, तो यहाँ पर भी अभी जो है ऐसा कुछ नहीं है कि जिसकी वजह से हमें घबराना पड़े, लेकिन यहाँ पर हमें सावधानी रखनी चाहिए और पल पल की चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो इन चीज़ों पे आप ज़रूर नज़र बना के रखिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर कर दिया ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप जहाँ आपका मन करे। चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करके जाइएगा। अभी के लिए मैं बता लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।